हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे आज के वीडियो में। तो आज के वीडियो का टॉपिक है आइसोटॉप्स। जैसा कि आप देख रहे हैं वीडियो के ऊपर में, तो आइसोटॉप्स के बारे में हम समझते हैं कि आइसोटॉप्स क्या है। मैं इजी वे में समझाने की कोशिश करूंगा, जो बचपन से कभी समझ में नहीं आता है, लेकिन आज आपका कंसेप्ट क्लियर यहाँ लेते, यहाँ से लेते जाइए। तो चलिए शुरू करते हैं। आइसोटॉप्स क्या होता है। तो एक आइसोटॉप्स में क्या होता है, पहला पॉइंट है कि इक्वल एटॉमिक नंबर। आइसोटॉप्स में क्या होता है, एटॉमिक नंबर जो होता है वो इक्वल होता है। डिफरेंट मास नंबर, आइसोटॉप में क्या होता है, डिफरेंट मास नंबर होता है। फिर same number of proton, same number of proton का कंसेप्ट जो है जुड़ा हुआ है equal atomic number. Atomic number बोलिए या सेम नंबर ऑफ प्रोटॉन, ये दोनों एक ही चीज़ है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आइसोटोप जो है डिपेंड करता है सेम या इक्वल एटॉमिक नंबर पे और डिफरेंट मास नंबर पे। मतलब आइसोटोप्स का जो है एटॉमिक नंबर सेम होगा और मास नंबर अलग होगा। अच्छा, डिफरेंट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स, जो मास नंबर डिफरेंट हो जाता है वो किसके आधार पर होता है, तो डिफरेंट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स, क्योंकि नंबर ऑफ प्रोटॉन तो यहाँ पर सेम है, तो नंबर ऑफ प्रोटॉन सेम होने से number of ato equal atomic number हो गया। लेकिन मास नंबर में चेंज क्यों आ जाता है, तो मास नंबर में चेंज आता है due to the different number of neutrons के कारण। तो आइसोटोप में ये चार इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है याद रखिए, आपका काम बन जाएगा। जैसे चलिए एग्जांपल में देख लेते हैं कि हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन का अपना तीन आइसोटोप है। देखिए कैसे, प्रो, प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम। तो हाइड्रोजन का कितना आइसोटोप है, तीन आइसोटोप है। देखिए एग्जाम्पल में जैसे प्रोटियम है, ड्यूटेरियम है, ट्रिटियम है, तो ये आइसोटोप क्यों कहलाए हाइड्रोजन के, क्योंकि इसका जो देखिए एटॉमिक नंबर जो है या प्रो एटॉमिक नंबर जो है, एटॉमिक नंबर को हम किसी भी इलेक्ट्रॉ ए, किसी भी एलिमेंट के सिंबल में नम, मतलब नम, एटॉमिक नंबर कहाँ पर रिप्रेजेंट करते हैं, नीचे में, नीचे करते हैं। तो देखिए वन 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 ये यहाँ पर शो कर रहा है एटॉमिक नंबर ऑफ हाइड्रोजन। तो यहाँ पर देखिए तीनों में क्या है, सेम है, लेकिन देखिए मास नंबर कहाँ रिप्रेजेंट करता है, किसी भी एलिमेंट का ऊपर सर पे, किसी भी एलिमेंट के सर पे करता है, उसके सिंबल के सर पे। तो देखिए यहाँ पर मास नंबर सबका अलग है, प्रोटियम का वन है, ड्यूटेरियम का टू है, ट्रिटियम का तीन है। तो एटॉमिक नंबर यहाँ सेम है लेकिन मास नंबर चेंज है, तो इसी को क्या कहते हैं, आइसोटोप्स कहते हैं। तो फ्रेंड्स आपको क्लियर हुआ होगा।
जैसे चलिए कार्बन का देख लेते हैं। कार्बन बहुत विख्यात है, कार्बन से ही अधिकतर लोग टीचर लोग समझाने की कोशिश करते हैं आइसोटोप्स का कंसेप्ट। तो मैं भी आपको कार्बन के ही आइसोटोप्स लेकर समझाता हूँ आइसोटोप्स। देखिए कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, छः होता है। तो देखिए कार्बन का एटॉमिक नंबर छः और कार्बन का एटॉमिक जो है आइसोटोप्स होता है, दो आइसोटोप मतलब दो आइसोटोप कंसिस्ट करता है, दो आइसोटोप बन सकता है। तो कार्बन का एटॉमिक नंबर सबको पता होता है छः होता है, लेकिन मास नंबर क्या है, देखिए मास नंबर के सी के ऊपर में रिप्रेजेंट होता है और सी के नीचे जो होता है छः वो रिप्रेजेंट कर रहा है हमारा एटॉमिक नंबर, और जब बारह रिप्रेजेंट कर रहा है वो हमारा कार्बन का मास नंबर रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है फ्रेंड, तो देखिए छः छः जो है दोनों तरफ बारह और चौदह वाला जो मास नंबर में है सी के ऊपर वो मास नंबर रिप्रेजेंट कर रहा है और छः छः एटॉमिक नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ भी क्लियर हो गया कि आइसोटोप के आइसोटोप किसे कहते हैं, जिसका एटॉमिक नंबर सेम हो और मास नंबर डिफरेंट हो, तो उसे हम कहते हैं एटॉमिक नंबर। ठीक है फ्रेंड्स, उसे ही हम कहते हैं आइसोटोप्स कहते हैं, सॉरी उसे हम कहते हैं आइसोटोप्स, जिसका एटॉमिक नंबर सेम हो लेकिन मास नंबर डिफरेंट हो तो ये आइसोटोप्स कहलाते हैं। एक बात और अपने साथ लेते जाइए इस वीडियो से कि आइसोटोप्स जो है हमेशा आइसोटोप्स ध्यान से सुनिएगा, मैं ये पॉइंट यहाँ पर नोट्स नहीं किया हूँ लेकिन मैं बता देता हूँ, अभी अभी मेरे माइंड में आ गया कि आइसोटोप्स जो है हमेशा सेम एलिमेंट में, मतलब सेम एलिमेंट का ही आइसोटोप्स पॉसिबल होता है। ठीक है, हमेशा सेम एलिमेंट का ही होता है आइसोटोप्स। ठीक है, मतलब आइसोटोप जो आइसोटोप जो आइसोटोप्स जो कंसिस्ट करता है वो हमेशा सेम एलिमेंट में करता है, मतलब सेम एलिमेंट का ही आइसोटोप्स होता है। जैसे देखिए हाइड्रोजन का तीन आइसोटोप है तो सब में क्या है एच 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 है, तो ये आइसोटोप है। जैसे कार्बन का कहीं कार्बन ही तो आइसोटोप्स बना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये भी बात एकदम गांठ बांध लीजिए कि आइसोटोप जो है हमेशा सेम एलिमेंट में एग्जिस्ट करता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आइए कुछ कैरेक्टरिस्टिक देख लेते हैं आइसोटोप्स का। आइसोटोप्स का कुछ कैरेक्टरिस्टिक देख लेते हैं, सबको ऊपर ही कर आपको नोट्स भी बनाने में इजी होगा। तो देखिए कैरेक्टरिस्टिक रिलेटेड टू आइसोटोप्स, पहला देखिए क्या है कैरेक्टरिस्टिक आइसोटोप्स का कि chemical properties of all the isotopes of an element are same. मतलब जितना भी एलिमेंट है, मतलब ऑफ एन एलिमेंट, मतलब एक एलिमेंट होगा केमिकल प्रॉपर्टीज होगा ऑल द isotopes का, सब का क्या होगा सेम ही होगा। ठीक है, और फिजिकल प्रॉपर्टी डिफरेंट होगा। मतलब एक एटम का जितना भी आइसोटोप्स बनेगा ना, तो उस सारे आइसोटोप्स का क्या होगा, केमिकल प्रॉपर्टी सेम होगा लेकिन फिजिकल प्रॉपर्टी डिफरेंट होगा। अच्छा, केमिकल प्रॉपर्टी सेम होगा क्यों होगा, मेरी बातों को ध्यान से सुनिए, केमिकल प्रॉपर्टी क्यों सेम होगा? क्योंकि केमिकल प्रॉपर्टीज जो है डायरेक्टली डिपेंड करता है किस पे, एटॉमिक नंबर पे, मतलब नंबर ऑफ प्रोटॉन पे। तो इसीलिए जितना भी आइसोटॉप्स किसी भी एलिमेंट का एग्जिस्ट करेगा उसका क्या होगा, केमिकल प्रॉपर्टी सेम होगा, लेकिन फिजिकल प्रॉपर्टी अलग होगा। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए दूसरा पॉइंट चलिए समझते हैं कि all isotopes of an element, जितना भी आइसोटॉप्स किसी एक एलिमेंट का होगा in the periodic table, periodic table में हैव द सेम प्लेस, उसका प्लेस कहाँ पर होगा, मतलब किसी भी एलिमेंट का जितना भी आइसोटॉप्स होगा, जैसे कार्बन का दो है, हाइड्रोजन का, हाइड्रोजन एलिमेंट का तीन आइसोटॉप्स है, कार्बन एलिमेंट का दो आइसोटॉप्स है, तो जब हम इसे पीरियोडिक टेबल में रखेंगे तो सब आइसोटॉप्स क्या होगा, सेम ही सेम ही प्लेस पे रखा जाएगा। ठीक है, ये कहने का मतलब है। और देखिए तीसरा पॉइंट क्या है आइसोटॉप से रिलेटेड, कि same number of electrons in their respective atom, मतलब क्या है कि जिस एलिमेंट का आइसोटॉप्स है, ठीक है, तो आइसोटॉप्स है तो आइसोटॉप्स है तो आइसोटॉप तो क्या है डायरेक्टली रिलेटेड तो एटॉमिक नंबर पे है, और atomic number directly related number of proton पे है। तो नंबर ऑफ प्रोटॉन किसी भी एटम का जितना नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होता है तो उतना ही नंबर तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है ऑर्बिट पे, काउंटर बैलेंस करने के लिए। ये सब आपको पता होगा, मैं आशा करता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए मेरा आइसोटॉप्स का पॉइंट यहीं समाप्त हुआ। और, और कुछ पॉइंट है लेते जाइए, अपने साथ लेते जाइए, ज्ञानवर्धक चीज़ है कि एलिमेंट जो है सबसे ज़्यादा आपको एग्जाम में एकदम डायरेक्टली एमसीक्यू में पूछ देगा कि सब ऐसा कौन सा एलिमेंट है कि जिसका सबसे ज़्यादा आइसोटॉप्स एग्जिस्ट करता है, तो वो है कौन सा एलिमेंट है दोस्तों, पोलो, पोलोनियम है, पोलोनियम। ठीक है, सबसे ज़्यादा आइसोटॉप्स पोलोनियम का कंसिस्ट करता है। ठीक है, और जो ट्रिटियम है, हाइड्रोजन का जो तीसरा आइसोटॉप था ट्रिटियम, वो क्या है, उसमें कुछ रेडियो एक्टिव फीचर्स भी पाए जाते हैं। यही ये लाइन लिखा हुआ है फ्रेंड्स, समझ गए। तो ट्रिटियम जो है रिलेट करते हैं H one three has some radioactive features. तो ये कुछ पॉइंट्स थे, इसे भी आप समझ लीजिए। आप चल आ जाइए आइसोबार पर। आइसोबार किसे कहते हैं? ठीक है फ्रेंड्स, Isobars किसे कहते हैं चलिए समझ लेते हैं। तो इसमें दो पॉइंट्स हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। देखिए समझिए कि इक्वल मास नंबर, आइसोबार में क्या होगा, एक, एकदम आइसोटॉप्स का उल्टा होता है आइसोबार में। यहाँ पर equal mass number, mass number same होगा लेकिन क्या होगा, एटॉमिक नंबर डिफरेंट होगा, डिफरेंट एटॉमिक नंबर लिखा है मैंने, तो डिफरेंट एटॉमिक नंबर होगा आइसोबार में, और आइसोबार में इक्वल मास नंबर होगा, मतलब सेम मास नंबर होगा।
और देखिए डिफरेंट एटॉमिक नंबर क्यों होगा, क्योंकि due to the different due to different number of proton. यहाँ पर क्या होता है आइसोबार में डिफरेंट एटॉमिक नंबर होता है, क्योंकि यहाँ पर नंबर ऑफ प्रोटॉन जो होता है आइसोबार में वो अलग अलग होता है, ठीक है, लेकिन मास नंबर सेम होता है, ये ध्यान रखिएगा दोस्तों। और आइए कुछ एग्जांपल्स आपको क्लियर कर दें। तो कुछ एग्जांपल मैंने लिया है, जैसे देखिए यहाँ पर मैंने लिया है नाइट्रोजन, नाइट्रोजन लिया है और कार्बन लिया है। देखिए नाइट्रोजन का जो मास नंबर है चौदह होता है और कार्बन का भी मास नंबर चौदह होता है, ठीक है। तो क्या हुआ कि चौदह होता तो क्या हुआ, देखिए यहाँ मास नंबर नाइट्रोजन, लेकिन दोनों का सॉरी दोनों का एटॉमिक नंबर अलग है, एक का सात है एक का छः है, नाइट्रोजन का सात और कार्बन का छः है, लेकिन मास नंबर सेम है लेकिन एटॉमिक नंबर डिफरेंट है। तो फ्रेंड्स ये एग्जांपल हो गए आइसोबार का। तो देखिए यहाँ से एक बात और क्लियर कर देता हूँ कि देखिए जो आइसोबार है वो सेम एलिमेंट में एग्जिस्ट नहीं करता, ये दो अलग अलग एलिमेंट्स के लिए दो अलग अलग एलिमेंट्स मिलके आइसोबार बन सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। ये भी आप अंतर देखिए, मैं ध्यान आपका यहाँ पर केंद्रित करता हूँ कि आइसोबार जो है अलग अलग एलिमेंट में अलग अलग एलिमेंट में एग्जिस्ट करता है, ना कि सेम एलिमेंट में, लेकिन आइसो आइसोटॉप्स जो है वो सेम एलिमेंट में एग्जिस्ट करता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप एग्जाम्पल और दूसरा तीसरा भी देख लीजिए, आप समझ जाइएगा। आइए अब आते हैं इसके करेक्टरिस्टिक पे, आइसोबार के करेक्टरिस्टिक पे आते हैं। क्या है पहला करेक्टरिस्टिक कि physical property of the isobar are different. Physical property यहाँ भी आइसोबार का डिफरेंट ही होगा, लेकिन और देखिए chemical property always different differ to each other isobar. यहाँ पर देखिए केमिकल प्रॉपर्टी, फिजिकल प्रॉपर्टी भी अलग होगा आइसोबार में और केमिकल प्रॉपर्टीज भी अलग हो गया। क्यों अलग हो गया, इसको आपको अभी तुरंत दिमाग में आ जाना चाहिए क्यों अलग हो गया, क्योंकि यहाँ पर एटॉमिक नंबर अलग अलग हो गया और एटॉमिक नंबर पे ही हम आपका केमिकल प्रॉपर्टी रिलेट करता है, ठीक है फ्रेंड्स। आइए दूसरा करेक्टरिस्टिक देख लेते हैं। Physical characteristic which are directly dependent on the mass number are same in isobar. लेकिन देखिए दूसरा क्या कहा कि फिजिकल करेक्टरिस्टिक, लेकिन फिजिकल करेक्टरिस्टिक जो है आइसोबार में सेम होगा, क्योंकि फिजिकल करेक्टरिस्टिक किस पे डिपेंड करता है, तो एलिमेंट के मास नंबर पे डिपेंड करता है, इसलिए फिजिकल प्रॉपर्टी आइसोबार में सेम होगा किसी भी एलिमेंट का, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए तीसरा करेक्टरिस्टिक देख लें कि हम आइसोबार को आर्टिफिशियली भी बना सकते हैं। आर्टिफिशियल आइसोबार मतलब मैन मेड, मतलब हम आइसोबार को तैयार हम अपने मतलब आर्टिफिशियल भी तैयार कर सकते हैं, मैन मेड फोर्स से भी तैयार कर सकते हैं।
मैन मेड <coughs> भी हो सकता है आइसोबार। ऐसे अच्छा, इसको बनाएंगे कैसे आइसोबार को, अगर आर्टिफिशियल बनाना चाहे तो, तो इसे बना सकते हैं produce by the emission beta particle से, इसे प्रोड्यूस कर सकते हैं एमिशन ऑफ बीटा पार्टिकल से। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आपको यहाँ समझ में आया हो। और चलिए थोड़ा <coughs> और क्लियर करते हैं। Isotones, Isotones किसे कहते हैं? तो यहाँ देखिए मैंने दो पॉइंट लिया है आइसोटोन समझाने के लिए। तो आइसोटोन किसे कहते हैं कि जिसका atomic number and mass number both different. Isotone वैसे एलिमेंट को कहेंगे जिसका क्या होगा, एटॉमिक नंबर और मास नंबर <coughs> दोनों अलग हो जाएगा, लेकिन the number of neutrons in atomic nuclei are same are called isotone. लेकिन यहाँ मास नंबर और एटॉमिक नंबर तो अलग हो जाएगा आइसोटोन में, लेकिन न्यूट्रॉन्स की जो संख्या है वो सेम होगा एलिमेंट्स के लिए, तो उसे को क्या कहेंगे, Isotones कहेंगे। देखिए एग्जांपल में जैसे मैंने फास्फोरस और सिलिकॉन लिया है, तो फास्फोरस का देखिए एटॉमिक नंबर और मास नंबर <clears throat> phosphorus का कितना है पंद्रह एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास कितना है इकतीस। सिलिकॉन का एटॉमिक नंबर कितना है चौदह, चौदह और मास नंबर कितना है तीस। देखिए दोनों एलिमेंट में ना मास नंबर सेम है ना ही एटॉमिक नंबर सेम है, लेकिन दोनों में जब आप न्यूट्रॉन की संख्या निकालोगे, <clears throat> शायद आपको पता हो, मैं आशा करता हूँ कि आपको निकालना आता होगा न्यूट्रॉन्स की संख्या कैसे निकालेंगे फ्रेंड्स। आपको चलिए मैं फिर रिवीजन करा देता हूँ, अगर नहीं है पता तो मेरा प्रीवियस वीडियो देख लीजिएगा, सारा वो कंप्लीट यहाँ पर मैं कंप्लीट कंसेप्ट लाया हूँ, लेके आया हूँ प्रीवियस वीडियो में। चलिए यहाँ मैं लेकिन <clears throat> revision के लिए रिपीट करते जाता हूँ कि जब हमको जब हमको न्यूट्रॉन्स की संख्या निकालना होता है, जब हमको मास नंबर और एटॉमिक नंबर दिया रहता है, तो फॉर्मूला होता है mass number equal to number of proton plus number of electron. तो हमको यहाँ क्या है, मास नंबर दिया हुआ है और इक्वल टू में होता है क्या, मास नंबर के इक्वल टू में number of proton plus number of electron. तो मास नंबर इकतीस रख देंगे और नंबर ऑफ प्रोटॉन पंद्रह रख देंगे और प्लस नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स यहाँ रखेंगे। तो क्या होगा, जब इकतीस माइनस नंबर ऑफ प्रोटॉन को उधर भेज देंगे मास नंबर की ओर, तो क्या होगा, इकतीस माइनस पंद्रह सोलह हो जाएगा। उसी तरह आप कर लीजिएगा थर्टी माइनस फोर्टीन, तो कर लीजिएगा तो हमारा न्यूट्रॉन्स निकल जाएगा सिक्सटीन न्यूट्रॉन्स। तो देखिए न्यूट्रॉन्स सेम हो गया, तो ऐसे एलिमेंट्स को क्या कहेंगे, Isotones कहेंगे। और एक एग्जांपल और है, वेंडियम का भी देखिए, क्रोमियम का भी देखिए, समझ लीजिएगा आप, ठीक है फ्रेंड्स। आइए आप समझते हैं आइसो इलेक्ट्रॉनिक्स किसे कहते हैं। आइसो इलेक्ट्रॉनिक्स, चलिए इसको समझते हैं कि the ion, the ion <clears throat> In which number of electrons are same, the ion in which number of electrons are same are called isoelectronics. मतलब आइसोइलेक्ट्रॉनिक्स का कहने का मतलब है वैसा आयन, यहाँ पर आयन में बात करना एलिमेंट में नहीं, आयन में, कि वैसा आयन जिसमें क्या, आयन के मतलब तो आप समझते होंगे, जिसमें क्या होता है इलेक्ट्रिकली चार्ज एलिमेंट्स को हम कहते हैं आयंस। तो आयंस कैसे कहते हैं, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकली चार्ज एलिमेंट को हम आयंस कहते हैं। तो वैसा आयंस जिसका क्या हो, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो है सेम होगा, उसे हम आइसोइलेक्ट्रॉनिक्स कहेंगे। देखिए मैंने जैसे किसको किसको कह सकते हैं आयो इलेक्ट्रॉन, मतलब किसको किसको इलेक्-, आयो, आइसो इलेक्ट्रॉनिक्स कह सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ एग्जांपल में सोडियम आयन, मैग्नीशियम आयन और फ्लो, फ्लोरीन, फ्लोरीन आयन लिया, ठीक है। और आयन का सिंबल प्लस और नेगेटिव से हम शो करते हैं। तो देखिए N A plus M G two plus F minus one. तो इस सब का जब आप करोगे तो टेन इलेक्ट्रॉन्स निकल के आएगा। ये आप समझ सकते हो कैसे निकालते हैं। तो यहाँ तक आप समझ गए होंगे। तो वीडियो देखने के लिए थैंक्स।